बिहार के परेटन कला संस्कृती खेल कूद यूम इवा मामलो के मंत्री आलोक रिंजन्छा इन दिनों जमशेदपूर सहर के दोरे पर हैं इस दोरे के दोरान मंत्री अपने परिजनों यूम समाज के बुदी जीवियों के संग मुलाकात भी कर रहे हैं बताते चलें कि मंत्री का ये दोरा नीजी है हलांकि मीडिया के सवालों पर वे खुद को रोप न सके मंत्री ने बिहार के दो वधानसवा सिटों पर एंडिये की जीत का दावा भी किया और कहा भी पक्ष लाख जतन कर ले बिहार की जनता किसी कीमत पर मा अगडबंधन को सत्ता पर काविज होने नहीं देगी क्योंकि उन्होंने 15 साल के जंगल राज को देखा है मुक मंत्री ओरी सरकार में मिला है, तब से हम लोग इस काम में और ज्यादा जोड़ी से पहले भी हमारी सरकार आपको हम बताना चाहते हैं कि हम अपने राज में पर्तीय प्रखंड में इस्टेडियम बनाने का लक्ष रखे है प्रती एक प्रखंद में हमारा एक स्टेडियम होगा और लगबख सारे तीन सो से जादा स्टेडियम हम कुलित कर दियें लगबख जेज सो से जादा स्टेडियम हम बना चुके हैं हम प्रतियक परमंडलिये मुख्याले पर सिंटर ऑफ एक्सेलेंस खोल रहे हैं जिसमें की सारे कई खेल का हमारा जो है सुछ में इंफ्राइस्ट्रक्चर तयार होगा हमने राज में खेल सह बयाम शाला लगबक सारे चोग करूर रुपया चोग गरूर 61 लाक रुपया के उस जिला क्या खेल में हम क्या कर सकते हैं इसके लिए हम काम लगातार करते जा रहे हैं और इसी प्रकार से हम अपने इंफ्राइस्ट्रक्चर को बढ़ा रहे हैं हमको अभी हम राजगीर में 740 करोर के लागत से राजगीर में एक खेल एकादमी बना रहे हैं और साथ ही किल्केट स्टेडियम बना रहे हैं लेकिन आपको जानकर खूसी होगी कि हमारे माननिय मुक्मंत्री और मुक्मंत्री के प्रियास के कारण हम लोग आज बिहार में खेल भी सुविद्याले खुलने जा रहे हम लोगों ने इसका प्रस्ताव विलांत सवाद से हमारा पारित हो राजपाल महदेत के हां से अलमोदन हो गया और आने वाले समय में एक साल के अंदर हम लोग राजगीर में ही जो हमारा खेल अकादमी है और जो हमारा इतना बड़ा साथ साथ सब्सक्रूर की लागत से प्राइस ट्यार हो रहा है उसी में हम खेल विस्विद्याले सुरू कर कि चुकी हम अब चाते हैं कि हमारे राज का भी खिलारी आने वाला जो हमारे जो प्रधानमंत्री का सोचे कि हमारा जो है सुदेश में ऑलम्पिक और पाराइलंपिक में हम टॉप पड़ जाएं तो उस टॉप में जाने के लिए हमें सभी राज में अपना इंट्रूर नही ज्यादा तर इंफ्रास्ट्रीक्शर खेल के च्हेकर में जार करना होता है और बिहार के अलग होने के कारन इंट्रास्ट्रेक्शर के मामले में थौड़ा कम जोब पड़िया लेकिन हमारे बिहार के यससवी मुख मंदिरि ए उत्मुख मंद्री के कारन आज जब से भी बहुत सारा डबलप्मेंट करना सुरू करते हैं और आज जो इस्थिती है देश की इसमें हमारे यसस्थी मौनिय प्रधान मंत्री नरेंडर मोधी जी जिस प्रकार से खेल को बढ़ाने के लिए जो उन्होंने कार्ज किया जिस प्रकार से अपने खिलारियों को प्रोथसाहन उनकी समुश्या को समझ कर उनको अलगसे इदि सिक्षा देने के लिए तो उसकी व्यवस्था करके और इन सारी कारणों व्यवस्था के कारण आज देश को दिखाई देने लगा है कि देश कभी जो है सो नम्मर से निचे राता था जाब मैडल में आज हम लोग 50 से उपर की स्थिति पे बेस में पहुचे हैं ओलम्पिक और पाराओलम्पिक या हमारे माननिय प्रधान मंत्री जी के प्रयास के कारण आज हम लोग यहां पोचे हैं और हम लोग को उमीद है कि आने वाला जो समय फिर अमारा अठाइस और तीस का जो अलब्तित होगा उसमें भारत बहुत अच्छा प्रधर्सन करें और उसी अनुरूप हम लोग अपने राज के भी इफ्राइस्ट्रक्टर को डवलप करने के लिए